chota bheem ki kahani. एक गांव में एक छोटे से लड़के का नाम bheem था। वह बड़ा ही बहादुर और शक्तिशाली था। उसके साथी raju, चुटकी, kaliya और indu भी बहुत मजाक करते थे। वे सभी मिलकर गांव में खुशियों की खेती करते थे। छोटे bheem का पसंदीदा काम खाना खाना और खुद को मजबूत बनाना था। वह रोज दूध, दही, मक्खन और सब्जियां खाता था ताकि उसकी शक्तियां और बढ़ जाएं। एक दिन गांव के बाहर एक बड़ी प्रॉब्लम आ गई। दुर्बल और दुष्ट raja हिरण्याक गांव को अपने कब्जे में करने की कोशिश कर रहा था। उसने गांव वालों को डर से डराया और उनकी समृद्धि छीनने की कोशिश की। छोटे bheem ने यह सब देखकर तय किया कि वह अपने दोस्तों के साथ गांव की सहायता करेगा। वे मिलकर raja के खिलवाड़ों से लड़ते हैं और उन्हें हराते हैं। छोटे bheem की बहादुरी और शक्ति ने गांव को बचाया और उसे खुशियों से भर दिया। इसके बाद गांव वाले ने छोटे bheem की वीरता का सम्मान किया और वह गांव का सच्चा हीरो बन गए। उनकी कहानियां आज भी बच्चों को प्रेरित करती हैं।